Swatva की टीम आज पहुंची है सिद्धाश्रम जो क्षेत्र है उसका बिल्कुल दक्षिणी छोर पर। यह स्थान है, वर्तमान में इसे सासाराम कहते हैं, और यहाँ एक तारा चंडी शक्तिपीठ है जहाँ इस क्षेत्र के ही नहीं बल्कि पूरे भारत से श्रद्धालु आते हैं। राम जन्मभूमि का विवाद 500 वर्षों के संघर्ष के बाद सुलझा लिया गया है और राम जन्मभूमि पर भव्य मंदिर निर्माण के लिए शिलान्यास के बाद यह पहला नवरात्र है और पहली दशहरा भी है, दीपावली भी है। इस अवसर को यादगार बनाने के लिए भारत के संत, महंत, साधु, राम भक्त ram rajya उत्सव मना रहे हैं। आज हम आए हैं महर्षि अंजनेश जी के यहाँ। आप राम भक्त हैं। राम मंदिर के शिलान्यास के अवसर पर अयोध्या में जो राम जन्मभूमि पर राम मंदिर का शिलान्यास हो रहा था, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी शिलान्यास कर रहे थे। अंजनेश जी, आप उस सारस्वत कार्यक्रम, विराट कार्यक्रम के साक्षी भी रहे हैं। आप इस क्षेत्र के संत हैं, इनके कई अनुयायी हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं कि राम राज्य उत्सव के संबंध में महर्षि विश्वामित्र का जो सिद्ध क्षेत्र है, जिसको सिद्धाश्रम क्षेत्र भी कहा गया है, जिसमें गंगा से लेकर के और विंध्य पर्वत तक और सोन से पश्चिम जितने जो क्षेत्र हैं, इन सभी, ये सभी क्षेत्र आते हैं। इस क्षेत्र में, इस क्षेत्र का जो है आध्यात्मिक विरासत रहा है, आध्यात्मिक इतिहास रहा है, और यह केंद्र भारत को भी, भारत की जो सभ्यता है, संस्कृति है, इसको हमेशा संकट के समय में निर्देशित करते रहा है। ऐसे महर्षि अंजनेश जी के इनके आश्रम में जहां अनुष्ठान भी चल रहा है और राम राज्य उत्सव, स्वागत उत्सव मनाने का कार्यक्रम भी चल रहा है, इनसे हम बात करते हैं। महर्षि जी नमस्कार।
हरिओम।
आ, आप तो उस कार्यक्रम के साक्षी थे।
जी जी।
राम राज्य उत्सव के संदर्भ में कुछ बताइए, क्या है? सभी संत मना रहे हैं साहब।
देखिए, भारत एक ऋषि और कृषि प्रधान देश रहा है और यहाँ ऋषियों का देश से भारत एक समृद्ध सांस्कृतिक परंपरा का निर्वाहक प्रारंभ काल से ही रहा है और हमारे यहाँ चरित्र का सम्मान किया जाता है। भगवान श्री राम हमारे भारतीय संस्कृति के आदर्श हैं।
एक राष्ट्र पुरुष के रूप में हमारे संतों ने और यहाँ भारत के समाज ने इसको स्वीकार किया है। इसलिए हम भारत को उस राज्य की कल्पना को साकार करना चाहते हैं। पूरे भारतवासी, भारत के साधु संत जो हमारे हैं, जो भारतीय संस्कृति में विश्वास रखते हैं, शांति और आनंदमय जीवन व्यतीत करना चाहते हैं, और जो रामराज अर्थात वो प्रजातंत्र, जहाँ एक धोबी का भी महत्व है, जहाँ एक सबरी का भी महत्व है, जहाँ एक केवट का भी महत्व है, एक ऐसा साम्राज्य जो ऐसा ऐसा प्रजातंत्र जहाँ एक हर व्यक्ति की आवाज़ सुनी जाती हो, वो ऐसा राज्य की कल्पना, ram rajya की साम्राज्य की कल्पना संतों ने किया है कि वो वो राम राज्य इतना सुंदर था जहाँ हर पशु पक्षियों की भी सम्मान दिया जाता था, सबकी आवाज़ सुनी जाती थी, नदियों का, झील झरना का, राज्य के सीमाओं का और व्यापार जगत का, सभी क्षेत्रों में उसका आवाज़ सुना जाता था। उसकी आवाज़ के यानी प्रजातंत्र, शुद्ध प्रजातंत्र जिसको कहिए गणतंत्र का, वहाँ हम लोग को ये दृश्य देखने को मिला। वही संतों का कल्पना कि अब भारत को हम पुनः राम राज्य की, की स्थापना करेंगे। तो हमारे धर्म सम्राट स्वामी करपात्री जी महाराज ने राम राज्य परिषद की स्थापना किया और तब से हमारा राम राज्य का ये संतों का जन जागृति अभियान आंदोलन, क्या कहेंगे, जन जागृति अभियान, जनता जनार्दन के बीच में राम राज्य की कल्पना को सरकार करने का अभियान तब से संतों का चला आ रहा है। और ये बहुत ही खुशी की बात है कि साढ़े चार सौ वर्षों से हम जो राम राज्य की, जो राम भगवान श्री राम की जन्मभूमि है, उस राम राज्य की स्थापना की एक कड़ी में हम एक कदम आगे बढ़ गए। आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश से, जो भारत की सबसे सर्वोच्च संस्था है, किसी भी मामले में भारतीय के संविधान के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को सर्वत्र सब स्वीकार किया गया है सर्वमत से, और उसको सर्वमान माना गया है। तो आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के, के अनुसार आज हमारे रामलला का जो वो पवित्र भूमि, जो जन्मस्थली हमारे लिए किसी काबा से जो है वो कम नहीं है, किसी जो है आप वो ईसाइयों का जो जेरूशलम है उससे कम नहीं है, वेटिंगटन सिटी से कम नहीं है। तो ये हमारे लिए सबसे बड़ा खुशी और सौभाग्य की बात है कि इससे बड़ा राम राज्य उत्सव हमारे जो दशहरा में पूरे भारत में और जो विदेश में भी जो हमारे भारतीय हैं मूल के, वो इस दशहरा को बड़ी उत्सव से मना रहे हैं, क्योंकि ये राम से जुड़ा हुआ है, हमारे भगवान श्री राम से जुड़ा हुआ है कि रावण को वध करके दशहरा के दिन वध करके और दीपावली के दिन वो अयोध्या में आए थे। इसलिए हम लोग उसको उस, उस विजय उत्सव को जब हमारा राम राज्य का जो विजय, जो हमारा रावण को वध करके जो विजय उत्सव उस समय मनाया गया था दशहरा और दीपावली में, वही उत्सव आज जब राम जन्मभूमि का जो आज हम लोग उसको शिलान्यास किया, उस शिलान्यास के उस ऐतिहासिक क्षण के हम भी साक्षी रहे, उस ऐतिहासिक पल के हम भी वहाँ गए थे। और वो आनंद, वो जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी हैं, उन्होंने स्वयं कहा कि मैं बहुत बड़ा अपने को सौभाग्यशाली मानता हूं कि आज इस पल का हमको सौभाग्य आज हमको ऐसा करने को प्राप्त हुआ। तो ये बहुत खुशी की बात है और ये इस खुशी से हम सभी भारतवासी उत्साहित हैं और जो हम राम राज्य उत्सव हर जगह मना रहे हैं कि जैसे भगवान श्री राम ने रावण को वध करके अब अयोध्या लौट रहे थे जब, तो इसीलिए दशहरा से लेकर दीपावली तक हमारा ये उत्सव चलेगा और हम आगे ऐसा भव्य राम मंदिर निर्माण के लिए हम लोग अति उत्सुक हैं कि शीघ्र शीघ्र से वो निर्माण हो और हम सभी भारतीयों को वो देखने को मिले। और पुनः भारत में जैसा कि नरेंद्र भाई मोदी इतना आलोचना सहने के बावजूद भी हर व्यक्ति के, हर कौम के, हर क्षेत्र के वो ये नहीं सोचते हैं कोई राजनीतिक लाभ कि हमको ये वोट देगा कि नहीं देगा, वो ऐसा बात को, विचार को छोड़ करके सभी बातों को, सभी की आवाज़ को सुनते हैं और सबके अनुरूप राष्ट्र की रक्षा के लिए, धर्म की रक्षा के लिए, भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए संकल्प होकर के ram rajya की जो हमारी कल्पना है उसको साकार करने में एक एक कदम आगे बढ़ रहे हैं, उनको भी हम साधुवाद देंगे। और भगवान से आज माँ भगवती की आराधना हो रहा है, आज नवमी है, आज अष्टमी नवमी का संजोग है, इसमें हम भगवती से आराधना करेंगे कि वो दीर्घायु हो और सम्राट चक्रवर्ती की तरह हमारे भारत में ram rajya की स्थापना करें। हरिओम।
स्वामी अजनेश जी जी अपने बिल्कुल हृदय के अंतस्थल से कहा कि राम का महत्व कैसा है, राम का महत्व इनके लिए कैसा है, भारत की संस्कृति के लिए कैसा है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसके दिशा में, न्याय मिलने के दिशा में जितने जो बाधाएं थी उसको दूर किया, बिल्कुल धैर्यपूर्वक रह करके, इसका भी साधुवाद दे रहे हैं। और इनके साथ देखिए ये सब जितने जो आ, आ, संत हैं और गृहस्थ हैं वो सभी राम राज्य उत्सव के, भगवान श्री राम के जन्म स्थान पर जो भव्य मंदिर का निर्माण शुरू हुआ है, और वो भव्य मंदिर केवल एक वास्तुशास्त्र का के दृष्टिकोण से एक भवन भी नहीं है, बल्कि यह एक एक ऐसा अधिष्ठान है जहाँ से भगवान श्री राम के आदर्श का प्रचार प्रसार होगा और उसे देख करके संपूर्ण विश्व के लोग भगवान श्री राम के मर्यादा पूर्ण जीवन को अपनाने का प्रयास करेंगे। कृष्णकांत, ताराचंडी, सासाराम।